सबसे पहले बात करते हैं तो फिजिकल स्टेट में सबसे पहले बात करते हैं अजिकली की अजिकली काती है यह liquid state में पाया जाता है और बाकी के जितने भी element हैं वो gaseous state में पाया जाते हैं क्योंकि उनमें hydrogen bonding present नहीं होती तीके अब hydrogen bonding present होती क्यों है इस बारे में बात कर लेते हैं तो यहाँ पर जो भी आपका जैसे fluorine होता है वो बहुत ही जादा electro negative element होता है इसलिए यह जो hydrogen इससे जुड़ा हुआ है तो fluorine की तरफ जो bonded electron रहेंगे maximum किस की तरफ हो जाएंगे fluorine की तरफ हो जाएंगे और यहाँ पर भी देखिए fluorine की electron negativity क्या है बहुत जादा है तो maximum bonded electron किस की तरफ हो गए fluorine की तरफ हो गए hydrogen electron deficient महसुस कर रहा है hydrogen electron की कमी महसुस कर रहा है hydrogen पर electron कम महसुस कर रहा है तो fluorine के पास में electron जादा है और hydrogen के पास में electron क्या है कम है hydrogen कैसा है hydrogen electron deficient है hydrogen के पास में electron क्या है कम है ठीक है clear that that's why maximum electron किस की तरफ चले जाते है flooring की तरफ चले जाते हैं और hydrogen electron deficient महसुस करता है hydrogen के पास electronوں की कमी हो जाती है इसलिए यहाँ पर क्या होता है यह जो hydrogen रहेगा वो neighboring flooring से bond मनाएगा कैसी bonding करेगा hydrogen bonding करेगा यह flooring इसको electron दे नहीं रहा है लेकिन क्यूंकि hydrogen के पास में electron क्या हो गए है कम हो गए है इसलिए electron deficiency hydrogen महसूस कर रहा है और that's why यह जो hydrogen रहेगा तीके यह electron deficiency महसूस कर रहा है electron की कम ही महसूस कर रहा है इसलिए जो hydrogen रहेगा तीके यह hydrogen इस fluorine से intra molecular hydrogen bonding के साथ में जुड़ा हुआ रहेगा तीके clear that आरी बस समझ में क्योंकि यह क्या सूचेगा कि फ्लोरीन से मुझे एलेक्ट्रोन मिल जाएंगे और यह से जुड़ा रहेगा और hydrogen bonding बनाएगा जिसकी वजह से यह liquid state में चला जाएगा melting point and boiling point के अगर हम बात करें तो again वही कि boiling point जो रहेगा HF का वो maximum रहेगा reason is that again क्योंकि HF के अंदर क्या होगी hydrogen bonding present होगी same reason जिसकी वजह से hydrogen bonding होने की वजह से liquid state में रहेगा बाकी के सारे gases state में रहेगे that's why definitely इसका जो boiling point है वो जादा होगा और बाकी का जो boiling point है वो क्या रहेगा कम रहेगा तो यह मैंने आपको यहाँ पर hydrogen highlights की कुछ properties पढ़ा ही next video में आपको और properties करवाने वाली हो तो इसी तरह से जुड़े रहे हैं मारे साथ में videos को like करते रहे हैं और channel को subscribe करना ना बोले thank you